दोस्तों, आप सभी का Onlytopstudy में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे Top 65 GK और विज्ञान के बिल्कुल Exam वाले प्रश्न। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और 65 में से आप लोग कितने सही कर पाते हैं अपना स्कोर नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, बिल्कुल Exam वाले प्रश्न की मैंने एक अलग से Playlist बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया, वहाँ से जाके आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। और दोस्तों, आप इन सभी वीडियो की PDF भी Download कर सकते हैं। 3500 से 4000 के करीब, अ, क्वेश्चन है दोस्तों PDF में। दो PDF के लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल, वहां से PDF Download करके भी आप तैयारी कर सकते हैं। दोपहर में 2 बजे और रात में 9 बजे दो वीडियो आती है। अगर आप दोनों वीडियो का नोटिफिकेशन लेना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहे। और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक कर देना और अपने ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। मेरे प्यारे दोस्तों, पहला क्वेश्चन आज की वीडियो का है, खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों? फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और इसका आंसर हर एक स्टूडेंट को देना है। दोस्तों, आज से एक पहल करते हैं कि पहले क्वेश्चन का आंसर हर एक स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में करेगा, चाहे वो गलत है चाहे वो सही करेगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में बताइए। खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं, फटाफट आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा 9 खिलाड़ी होते हैं। देखिए, खो खो की जो शुरुआत हुई थी दोस्तों, महाराष्ट्र भारत में आविष्कार किया गया एक लोकप्रिय टैग गेम है ये। इसमें दोस्तों 15, अ, खिलाड़ी होते हैं, जिसमें से 12 नामांकित खिलाड़ी की टीम द्वारा खेला जाता है, जिसमें से दोस्तों 9 खिलाड़ी मैदान में प्रवेश करते हैं। तो ये भी आप लोगों को सारी, अ, चीज़ें याद रखनी है। अगला क्वेश्चन आता है, पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? तो दोस्तों पानीपत की तीसरी लड़ाई जो लड़ी गई थी वो, अ, 14 जनवरी 1771 में लड़ी गई थी, यानी कि ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर ए हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, अ, लोकसभा के 17वें और वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो सभी स्टूडेंट इसका आंसर बता सकते हैं, फटाफट से कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ओम बिरला, यानी कि right answer is option D. हर एक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में आंसर बताने हैं। अगला क्वेश्चन आता है, वॉर एंड पीस किसके द्वारा लिखी, लिखा गया उपन्यास है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लियो टॉलस्टॉय, यानी कि right answer is option B. यह भी आप लोगों को याद रखना है। मेरे प्यारे दोस्तों, भारत में कितने महाजनपद थे ये आपको बताना है। तो भारत में महाजनपदों की संख्या जो है वो दोस्तों 16, यानी कि राइट आंसर आपका ए रहेगा इस क्वेश्चन का भाई। अगला क्वेश्चन बनता है सातवां, भारत के पहले आम चुनाव के बाद किस वर्ष में पहली लोकसभा का गठन किया गया था?
तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में गठन किया गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ठीक है। उन्नीस सौ बावन में भारत के पहले आम चुनाव के बाद 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को पहली लोकसभा का गठन किया गया था। पहली लोकसभा दोस्तों पाँच वर्षों के अपने पूर्ण कार्यकाल तक चली और 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन को भंग कर दी गई थी। और इस लोकसभा का पहला सत्र दोस्तों 13 मई उन्नीस सौ बावन को शुरू हुआ। ये तीन क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, तीनों के तीनों मैंने आपको बता दिए हैं। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, डेबिट कार्ड के सामने के भाग पर कितने अंक होते हैं? तो डेबिट कार्ड आप सभी यूज करते हैं दोस्तों, ठीक है, एटीएम कार्ड जिसको बोलते हैं, उस पर सामने के आ, कितने आ, दोस्तों अंक होते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सिक्सटीन अंक होते हैं। और जो पीछे लिखे होते हैं दोस्तों, जो किसी को बताने नहीं होते, वो तीन अंक होते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्यूरोसिटी रोवर किस ग्रह की खोज के लिए भेजा गया था? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा मंगल ग्रह यानी कि मार्स की खोज के लिए। तो ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, डिओ डिओड्रेंट में एंटीपर्सपिरेंट के रूप में किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल एल्युमिनियम इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा। वीडियो कैसी लग रही है भाई कमेंट में, कमेंट बॉक्स में दोस्तों अपना कमेंट करके भी जरूर बताइएगा। और लाइक नहीं करते हैं आप लोग भाई, पता नहीं क्यों नहीं करते हैं। अगर अच्छी नहीं लगती कमेंट बॉक्स में बता दिया करें कि सर इसलिए लाइक नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, अशरफ गनी किस देश के राष्ट्रपति थे? थे आएगा यहाँ पे दोस्तों, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा जा सकता है क्योंकि ये अपने देश के अफगानिस्तान को छोड़कर भाग गए थे, इसलिए क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट बन सकता है। तो अफगानिस्तान के राष्ट्रपति थे ये, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, मोंटांगू चेम्सफोर्ड सुधार किस वर्ष शुरू किया गया था? तो मोंटेगू चेम्सफोर्ड सुधार दोस्तों किस वर्ष शुरू किया गया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1919 में, यानी कि राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा बार केंद्रीय बजट किसने पेश किया है? तो सबसे ज़्यादा बार दोस्तों जो केंद्र बजट पेश किया है वो आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा, जल्दी से बताइए मेरे प्यारे दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई ने। देखिए आठ वार्षिक और दो अंत आंतरिक बजट बजटों के साथ मोरारजी देसाई वित्त मंत्री हैं, मतलब वित्त मंत्री थे, और जिन्होंने अब तक अधिकतम बजट प्रस्तुत किया है। तो ये पॉइंट आप लोगों को जरूर याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में देवनागरी लिपि में हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में वर्णित किया गया है? आंसर बताइए।
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आर्टिकल 343, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, आता है दोस्तों, राडा सेकंड परमाणु सक्षम क्रूज मिसाइल किस देश द्वारा लॉन्च की गई थी? दोस्तों ये, अ, लॉन्च की गई थी बिल्कुल, अ, 2017 में लॉन्च हुई थी ये पाकिस्तान द्वारा, ठीक है। और इसकी जो मारक क्षमता है दोस्तों वो 550 किलोमीटर है, ठीक है, इनके अकॉर्डिंग। तो राइट आंसर इसका पाकिस्तान हो जाएगा। दोस्तों विश्व जल दिवस हर साल खालिस्तान पर मनाया जाता है, तो जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा 22 मार्च को दोस्तों मनाया जाता है, तो ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है? दोस्तों वैज्ञानिक नाम भी काफ़ी पूछे जाते हैं, कल की वीडियो में भी मैंने कवर कराया था, ठीक है, कुत्ते का वैज्ञानिक नाम, तो उसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है, क्योंकि कल की वीडियो में कवर कराया था, अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो देख लीजिएगा जाके। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पावो क्रिस्टेटस, यानी कि right answer is option D, तो ये आपको याद रखना है। और दोस्तों मोर हमारे देश का, अ, कैसा पक्षी है दोस्तों ये बताइएगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन बताइएगा दोस्तों 19वां, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस भारतीय राज्य में स्थित है? दोस्तों काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान बिल्कुल पूर्वी उत्तर भारतीय राज्य असम में, अ, एक संरक्षित क्षेत्र है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों असम हो जाएगा, ठीक है। चले, और इस दोस्तों ये, अ, जो आपका पार्क है, ये उद्यान है, ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। गैंडे की दुनिया की सबसे बड़ी आबादी यहाँ पर इसमें रहती है, एक सींग वाले गैंडे की। अगला क्वेश्चन आता है, लाला लाजपत राय किस बैंक के संस्थापक थे? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय किस बैंक के संस्थापक थे? तो पंजाब नेशनल बैंक यहाँ पर सही आंसर रहेगा दोस्तों। पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना लाला लाजपत राय ने की थी। कब की थी? 12 अप्रैल अट्ठारह में की थी दोस्तों। तो ये भी पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, उगादी महोत्सव खालिस्तान में मनाया जाता है। दोस्तों उगादी महोत्सव मनाया जाता है आपका बिल्कुल सही है, ऑल ऑफ the above यानी कि उपरोक्त सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, जगोई प्रमुख भारतीय शास्त्रीय नृत्य रूपों में से एक खालिस्तान में है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही उत्तर है मणिपुर दोस्तों यहाँ पर सही आंसर रहेगा। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय खालिस्तान में है।
तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय खालिस्तान में है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा न्यूयॉर्क यूएसए में, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। फटाफट से दोस्तों कमेंट बॉक्स में आंसर बताते रहिए, प्रैक्टिस बहुत ज़बरदस्त हो, हो जाती है जब आप कमेंट बॉक्स में आंसर करते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, स्वर्णिम चतुर्भुज किस वर्ष पूरा किया गया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल 2012 में किया गया था, यानी कि D is the right answer. अगला क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कितनी पंक्तियाँ मौजूद हैं? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six, यानी कि right answer is option A. ये आपको दोस्तों याद रखना है। अगर कॉलम्स की बात करूं, ये तो आपकी रो रोज हो गई। अगर कॉलम की बात की जाए दोस्तों तो कॉलम्स होते हैं sixty sixteen thousand three hundred eighty four columns होते हैं, तो ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, नीति आयोग के सीईओ कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट पूछे जाने वाला क्वेश्चन है ये। तो गाइज यहाँ पर कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, right answer is Parameswaran Iyer. तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे मेश्वरन लेयर, तो ये आपको याद रखना है। ये है अभी वर्तमान में नीति आयोग के दोस्तों सीईओ, और ये जरूर याद रखिएगा आप लोग। मैं यहाँ पे नाम इसीलिए लिखा है क्योंकि आप लोगों को ये याद रखना है दोस्तों, ठीक है, जरूर पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन आता है, होमो स्पेयर शब्द किसने गढ़ा था दोस्तों? तो होमोसेपियन शब्द गढ़ा था दोस्तों कार्ल लिनियस ने, यानी कि right answer is option D, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है आपका, तकला मकन रेगिस्तान कहाँ स्थित है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ये स्थित है चीन में, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, राम प्रसाद बिस्मिल को किस वर्ष काकोरी षड्यंत्र के कारण फांसी दी गई थी? What is the right answer of this question guys? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा राम प्रसाद बिस्मिल को किस वर्ष काकोरी षड्यंत्र के कारण फांसी दी गई थी? राइट आंसर is 1925, यानी कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, गेहूँ का वैज्ञानिक नाम क्या है? दोस्तों गेहूँ का वैज्ञानिक नाम है ट्रिटिकम, यानी कि right answer is option A, ठीक है, ये भी आप लोगों को जरूर याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, 2007 में शांति का नोबेल पुरस्कार किसने जीता? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आ, बिल्कुल सही है, जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल ने, और एक आपका जीता था अल गोर ने, यानी कि राइट आंसर आपका यहाँ पर डी होगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, श्रीलंका के अभी नए जो राष्ट्रपति बने हैं वो भी आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो श्रीलंका के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? तो गाइज, क्योंकि देखिए आप लोगों को पता है कि श्रीलंका में क्या चल रहा है और वहाँ के जो राष्ट्रपति थे वो भी भाग गए हैं, ठीक है। तो इसके जो यहाँ पे जो नए राष्ट्रपति बने हैं दोस्तों, रानिल विक्रम सिंघे बने हैं, और उनका मैं यहाँ पे नाम ऑप्शन में नहीं है तो मैं लिख देता हूँ, ठीक है। ये आपको जरूर याद रखना है दोस्तों, ठीक है, विक्रम सिंघे, तो ये आपको याद रखना है भाई। ऑल राइट, अगले क्वेश्चन पे चले, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? तो यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर आपका हो जाएगा बिल्कुल शक्तिकांत दास जी, यानी कि right answer is option C, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा खाड़ी प्रशांत और अटलांटिक महासागर में मिलती है? तो जल्दी से आंसर बताइएगा दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा पनामा नहर, यानी कि D is the right answer, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा सच्चिदानंद सिन्हा, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1921 में एल्बर्ट आइंस्टीन को किस क्षेत्र में एक महान पुरस्कार मिला है दोस्तों? 1921 में एल्बर्ट आइंस्टीन को किस क्षेत्र में एक महान पुरस्कार मिला है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा Physics में, यानी कि C is the right answer. तो ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें कि कौन सा इनमें से सही है। ये आपके ए और बी ऑप्शन लिखे हैं, एक बार रीड करके देखिए कौन सा इनमें से सही है। बिल्कुल दोस्तों देखिए, पहला ऑप्शन है कि इस योजना का उद्देश्य वित्तीय सहायता प्रदान करके बीपीएल परिवारों की महिलाओं को मुफ्त एलपीजी कनेक्शन प्रदान करना, बिल्कुल सही है। यह उपाय महिलाओं को सशक्त करेगा और उनके स्वास्थ्य की रक्षा करेगा, तो ये भी इसका उद्देश्य है। तो यहाँ पर दोनों ही राइट आंसर रहेंगे दोस्तों, यानी कि C is the right answer इस क्वेश्चन का। अच्छा, ये शुरू कब हुई थी, ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों। तो ये योजना शुरू हुई थी 1 मई 2016 में। 2016 जरूर याद रखिएगा, क्योंकि एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन मिल जाए तो आपको गलत नहीं करके आने। अगला क्वेश्चन है, सी भाषा का आविष्कारक कौन है? तो सी लैंग्वेज दोस्तों जो आविष्कार की गई थी, इन्वेंट की गई थी, वो की गई थी डेनिस एस रिची ने, यानी कि right answer sorry M Ritchie ने। तो डेनिस एम रिची इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, ठीक है। 1970 में की थी, ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के बाद लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों स्वतंत्रता के बाद लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा गणेश वासुदेव मावलंकर, यानी कि right answer is option A. ये आपको दोस्तों याद रखना है। ऑल राइट, अगला क्वेश्चन आता है, आ, गोल्डन हैंड शेक योजना को खालिस्तान के रूप में भी जाना जाता है। तो इस योजना को दोस्तों किस रूप में भी जाना जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वॉलेंट्री रिटायरमेंट, यानी कि B is the right answer. ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में निम्नलिखित अनुच्छेद में निर्धारित पर, प्रक्रिया के अनुसार संशोधन किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आर्टिकल 368, यानी कि A is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? तो दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इनमें से कोई भी राइट आंसर नहीं होगा। Right answer is Suman Bery. तो ये आपको याद रखना है दोस्तों, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर शहर को खालिस्तान के रूप में भी जाना जाता है। दोस्तों विजयनगर शहर को किस रूप में भी जाना जाता है? हम्पी, यानी कि right answer is option C, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुगलक वंश के निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने चांदी के स्थान पर तांबे के सिक्के जारी किए? दोस्तों राइट आंसर होगा मोहम्मद बिन तुगलक ने, यानी कि बी यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Muhammad bin Tughlaq is the right answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र या क्षेत्र भूकंप के लिए सबसे अधिक प्रवण है? तो राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा गंगा ब्रह्मपुत्र घाटी इज द राइट आंसर. तो ये पॉइंट आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शहद जिसमें चीनी की मात्रा अधिक होती है वह सड़ना नहीं है क्योंकि? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, देखिए bacteria can not survive in a active state in solution of the high osmotic strength as water is drawn out. इसको हिंदी में कहेंगे उच्च प्रा, प्रासरणीय शक्ति के घोल में बैक्टीरिया सक्रिय अवस्था में जीवित नहीं रह सकते हैं क्योंकि पानी निकाला जाता है। ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन आता है आपका, निम्न तापमान पर सीसा खालिस्तान के रूप में व्यवहार करता है।
दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सुप, सुपर कंडक्टर के रूप में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेटवर्क में एक छोटे से संदेश को एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन के बीच भेजने के लिए उपयोग किया जाता है के रूप में जा, आ, जाना जाता है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा टोकन के रूप में जाना जाता है, यानी कि ए यहाँ पर सही आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक प्राकृतिक बहुलक है? दोस्तों निम्नलिखित में से कौन एक प्राकृतिक बहुलक है? तो राइट आंसर स्टार्च हो जाएगा, ठीक है, D is the right answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्तनधारी अंडे देता है? तो कौन सा स्तनधारी दोस्तों अंडे देता है? राइट आंसर हो जाएगा प्लेटिपस, यानी कि right answer is option D, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, अकबर का मकबरा निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? दोस्तों अकबर का मकबरा किस स्थान पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सिकंदराबाद, यानी कि option is A. Next question आता है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के साथ पंडित भीमसेन जोशी संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा क्लासिकल म्यूजिक, यानी कि शास्त्रीय संगीत के लिए, ये आपको याद रखना है। देखिए इनको दोस्तों पद्म श्री मिला था 1972 में, ठीक है ना। आ, इनको पद्म भूषण मिला था 1985 में, ठीक है। 1999 में मिला पद्म विभूषण और 2008 में मिला भारत रत्न, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सन है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में 10 अस्थायी सदस्य शामिल हैं, तो आ, कितने वर्षों के लिए दोस्तों? राइट आंसर 2 साल, ठीक है, two years is the right answer. अगला क्वेश्चन है, त्रिपिटक खालिस्तान की पवित्र पुस्तकें हैं। तो त्रिपिटक दोस्तों खालिस्तान की पवित्र पुस्तकें हैं, राइट आंसर हो जाएगा बुद्धिस्ट की, यानी कि option D is the right answer. अगला क्वेश्चन है, यदि कोई देश अपनी मुद्रा का अवमूल्यन करता है तो उसका क्या होगा दोस्तों? दोस्तों निर्यात सस्ता और आयात महंगा हो जाएगा, यानी कि right answer is option A, export become cheaper and import become costlier. अगला क्वेश्चन बताइएगा, निम्नलिखित में से कौन सी अधातु द्रव अवस्था में अपरूपता प्रदर्शित करती है?
इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा गंधक, यानी कि sulphur is the right answer. Next question है, सकल घरेलू उत्पाद सूचकांक उपायों का क्षेत्रीय वितरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा किसी देश का आर्थिक विकास दोस्तों, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रागनी खालिस्तान राज्य से संबंधित लोकगीत का एक लोकप्रिय रूप है। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा हरियाणा, यानी कि C is the right answer दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सीमा को रेड क्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों किस सीमा को रेड क्लिफ रेखा के रूप में जाना जाता है? भारत और पाकिस्तान की सीमा को तो सभी लोग जानते ही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दीपक कुमारी निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? सॉरी, दीपिका कुमारी होगा। तो तीरंदाजी से संबंधित है दोस्तों ये, यानी कि right answer is option है। अगला क्वेश्चन है, इबोला शब्द का अर्थ क्या है दोस्तों? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम अफ्रीका में एक वायरस बीमारी का प्रकोप है ये, तो राइट आंसर is option है। दोस्तों एड्स का वायरस मुख्य रूप से खालिस्तान की वृद्धि को प्रभावित करता है। राइट आंसर हो जाएगा रक्त में टी कोशिकाएं, यानी कि option C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन नाइट्रो नाइट्रोजन युक्त उर्वरक नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा super phosphate is the right answer, यानी कि दोस्तों ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, परम शून्य वह तापमान है जिस पर, बिल्कुल दोस्तों गैस में आणविक गति बंद हो जाएगी, यानी कि right answer is option A रहेगा। दोस्तों पैंसठ में से कितने सही किए जल्दी से फटाफट बिल्कुल ईमानदारी के साथ में बताइएगा। वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना मत भूलिएगा। दोपहर में दो बजे और रात में नौ बजे दोनों क्लासेस के टाइमिंग को नोट कर लीजिए। और अगर आप पैंतीस सौ से चार हज़ार क्वेश्चन डाउनलोड करना चाहते हैं, बहुत ही निचोड़ है बिल्कुल, वो समझ लीजिए, बिल्कुल पूरी बुक का निचोड़ है वो। और एग्ज़ाम के से पहले अगर एक बार वो सारी PDF पढ़ के चले जाते हैं, वन लाइनर वैसे है तो आप इजीली पढ़ भी सकते हैं उसको, तो समझ लीजिएगा बहुत हेल्प होगी, देख लेना आप। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और ये आपका दोस्तों चैनल का नीचे रेड कलर का बटन सब्सक्राइब का, इसको प्रेस कर लेना, क्योंकि अपडेट यहीं से आपको मिलता रहेगा। बेल आइकन को भी ऑन कर लेना। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye everyone.